नमस्कार बच्चों, आज हम Class 10th SST सामाजिक विज्ञान की वर्कशीट नंबर 88 यानी कार्यपत्रक संख्या 88 को पढ़ने और समझने की कोशिश करेंगे। आज की इस वर्कशीट में हमें दो अनुच्छेद दिए गए। दोनों अनुच्छेद हमारे इतिहास के पाठ यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय तथा भारत में राष्ट्रवाद पर आधारित है। आपको इन अनुच्छेदों को पढ़ना है और उन पर आधारित प्रश्नों को हल करना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस वर्कशीट की। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारी वर्कशीट नंबर 88 यानी कार्यपत्रक संख्या 88 रहेगा। हमारा विषय SST सामाजिक विज्ञान है, जिसमें हम हिस्ट्री पर आधारित दो अनुच्छेद है उन पर आधारित प्रश्नों को पढ़ने और समझने की कोशिश करेंगे। आज की दिनांक रहेगी 25 फरवरी 2021। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं प्रश्नोत्तर की। यहाँ पर दो अनुच्छेद दिए गए। ये जो पहला अनुच्छेद है ये क्रांतिकारी विचारधारा पर आधारित है, जिसको आपको पढ़ना है, और दूसरा जो अनुच्छेद दिया गया ये हमारे पहले पाठ यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय उस पर आधारित है और आर्थिक महामंदी और उसके बाद उठाए गए कदमों की बात करता है। तो चलिए हम पहले प्रश्न की बात करते हैं जो पहले अनुच्छेद पर आधारित है। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन की स्थापना कब की गई? तो हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन की स्थापना है वो 1928 में की गई थी। इसकी स्थापना दिल्ली में फिरोज शाह कोटला मैदान में की गई थी और इसके संस्थापक सदस्यों में भगत सिंह भी शामिल थे। उसके बाद दूसरा जो क्वेश्चन दिया गया, दूसरा क्वेश्चन दिया गया, भगत सिंह के क्रांतिकारी विचारों पर प्रकाश डालिए। तो भगत सिंह समाज में क्रांति लाना चाहते थे। भगत सिंह के अनुसार स्वतंत्रता प्रत्येक नागरिक का जन्मसिद्ध अधिकार है और भगत सिंह स्वतंत्रता और समाज में बदलाव के लिए कोई भी दंड स्वीकार करने के लिए तैयार थे। उसके बाद तीसरा जो हमारा प्रश्न रहेगा, तीसरा हमारा क्वेश्चन दिया गया, भगत सिंह ने क्यों कहा कि बम और पिस्तौल की उपासना नहीं करते बल्कि वे समाज में क्रांति चाहते हैं? तो भगत सिंह ने क्यों कहा कि वे बम और जो पिस्तौल है उसकी उपासना नहीं करते बल्कि वो समाज में क्रांति लाना चाहते थे? तो इनका कहने का आशय क्या था? क्योंकि भगत सिंह का उद्देश्य किसी को डराना नहीं था बल्कि अपने अधिकारों को प्राप्त करना और समाज में बदलाव लाना था। इसलिए उन्होंने ऐसा कहा कि बम और पिस्तौल है वो डराने के लिए इस्तेमाल नहीं कर रहे थे बल्कि वो क्रांति लाने के लिए, अपने अधिकारों को प्राप्त करने के लिए उनका इस्तेमाल कर रहे थे। उसके बाद हमारा चौथा प्रश्न रहेगा, फोर्थ जो हमारा क्वेश्चन दिया गया, उपरोक्त गद्यांश का सार अपने शब्दों में लिखिए। जो पहला हमने अनुच्छेद पढ़ा है उसका सार हमें लिखना है। तो बहुत सारे राष्ट्रवादियों को लगता था कि अंग्रेजों के खिलाफ विजय केवल अहिंसा से प्राप्त नहीं हो सकती। किसी भी समाज में दो धड़े हो सकते हैं, दो विचारधाराएं हो सकती हैं। तो उस वक्त एक विचारधारा थी उग्र राष्ट्रवादियों की, जिनको लगता था कि अहिंसा से आज़ादी प्राप्त नहीं की जा सकती। इसके लिए देश में क्रांतिकारियों ने बहुत सारे गुप्त संगठनों की स्थापना की। उनमें से एक हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन संगठन भी शामिल था। इन क्रांतिकारियों में भगत सिंह भी शामिल थे। 1931 में भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने लेजिस्लेटिव असेंबली में बम फेंकने के लिए उनको गिरफ्तार किया गया और भगत सिंह का मानना था कि समाज में बदलाव के लिए क्रांति लाना आवश्यक है।
आज़ादी हर व्यक्ति का जन्मसिद्ध अधिकार है, इसके लिए हमें संघर्ष करना पड़ेगा और इस संघर्ष के लिए भगत सिंह किसी भी प्रकार का दंड स्वीकार करने के लिए, किसी भी प्रकार की कुर्बानी देने के लिए तैयार थे। तो ये रहेगा हमारा सार जो अनुच्छेद हमने ऊपर पढ़ा है। अब हम दूसरे भाग की तरफ बढ़ते हैं जो हमें दूसरा अनुच्छेद दिया गया। उसका पहला प्रश्न रहेगा, जोलवेराइन का क्या उद्देश्य था? तो जोलवेराइन एक शुल्क संघ था, तो उसका उद्देश्य हमें बताना है। तो जोलवेराइन का प्रमुख उद्देश्य था जर्मन लोगों को आर्थिक रूप से एक राष्ट्र में बांध देना, यानी जर्मन जो राष्ट्र था, जर्मनी की अर्थव्यवस्था में सुधार करना इसका प्रमुख उद्देश्य था। उसके बाद दूसरा जो हमारा प्रश्न दिया गया, फ्रेडरिक लिस्ट कौन थे, हमें यह बताना है। तो फ्रेडरिक लिस्ट जर्मनी के ट्यूबिंजन विश्वविद्यालय के अर्थशास्त्र के प्रोफेसर थे। उसके बाद हमारा तीसरा प्रश्न रहेगा, जिसको हमने क्वेश्चन नंबर सेवन लिखा हुआ, चेंज नहीं किया, पिछली वर्कशीट के अकॉर्डिंग ही कर दिया। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री रहेगा, ओके, क्योंकि बी पार्ट का ये थर्ड रहेगा। ओवरऑल ये हमारा सेवंथ क्वेश्चन है। मुक्त आर्थिक व्यवस्था के महत्व का वर्णन कीजिए। जो मुक्त आर्थिक व्यवस्था होती है तो इसकी इंपॉर्टेंस क्या होती है हमें बताना है। तो मुक्त आर्थिक व्यवस्था का सबसे महत्वपूर्ण पक्ष यह था कि इसने राष्ट्रीय एकीकरण को बढ़ावा दिया और आर्थिक विकास को नई दिशा दी। तो दो लाभ थे। पहला कि मुक्त आर्थिक व्यवस्था के कारण हर कोई किसी भी प्रकार का व्यापार कर सकता था, तो इससे राष्ट्रीय एकीकरण को बढ़ावा मिला, लोग एक दूसरे के संपर्क में आए। दूसरा, आर्थिक विकास भी तेजी से हुआ, यानी आर्थिक विकास को नई दिशा मिली। उसके बाद हमारा दूसरा जो अनुच्छेद है उसका चौथा प्रश्न और आपकी इस वर्कशीट का एट्थ जो क्वेश्चन दिया गया, जो हमारी इस वर्कशीट का लास्ट क्वेश्चन भी रहेगा। राष्ट्रीय एकीकरण में अर्थव्यवस्था की भूमिका का वर्णन कीजिए, यानी राष्ट्रीय के एकी, जो किसी भी देश का एकीकरण है उसमें अर्थव्यवस्था की क्या भूमिका होती है और उस वक्त यूरोप में क्या भूमिका रही थी। एक समान आर्थिक विकास और एक जैसी कर प्रणाली के कारण लोग एक दूसरे के नजदीक आए। यूरोप की बात की जा रही है तो वहां पे एक समान आर्थिक विकास हुआ और एक समान ही जब कर प्रणाली है उसको लागू किया गया, एक जैसे कर थे, एक जैसे टैक्स थे, रेवेन्यूज थे, तो उससे लोग एक दूसरे के नज़दीक आए क्योंकि उन्हें लगा कि हम एक ही देश का भाग हैं। दूसरा, उन्हें महसूस हुआ कि वह एक ही देश का भाग है और इससे राष्ट्रीय एकीकरण की भावना और ज़्यादा मजबूत हुई, यानी राष्ट्रवाद की भावनाएं उसको मजबूती मिली। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट जिसमें अनुच्छेद आधारित कुछ आसान से प्रश्न थे। उम्मीद करता हूँ आपकी स्टडी, आपकी तैयारी बेहतर चल रही होगी। ऐसी आप पढ़ते रहिए, हमारे साथ बने रहिए। आपको Social Science में असिस्ट करने के लिए हमने आपके टोटल जो चैप्टर्स हैं वो ऑलरेडी डिस्कस कर लिए हैं। आपका मैप वर्क भी चैप्टर वाइज हमने डिस्कस कर लिया है। आपके पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी चैप्टर वाइज हम डिस्कस कर चुके हैं। Geography और आपके इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन है वो नेक्स्ट वीक तक आपको प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। फिर भी आपको कोई डाउट रहता है, आपका कोई क्वेश्चन है, आपका कोई सजेशन है, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो, कमेंट बॉक्स में कमेंट भी किया जा सकता है, या फिर हमारा टेलीग्राम का चैनल भी ज्वाइन किया जा सकता है, जहां पर आपको एक लिंक दिया दे दिया जाएगा जिसके थ्रू आप पर्सनल विंडो पर मुझसे बात कर पाओगे, अपने सुझाव है वो ले पाओगे या दे पाओगे। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.